सो हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में पिछले एक साल के टॉप थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का हम लोग क्विक रिवीजन करेंगे, लास्ट में टॉप टेन डेज का भी रिवीजन करेंगे। तो आज का हमारा पहला प्रश्न क्या है कि विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस ये कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा दस सितंबर को। अगला प्रश्न है, अभी एचडीएफसी बैंक ने किस राज्य में बैंक ऑन व्हील सेवा को शुरू किया? तो आंसर होगा गुजरात में। तो इसमें क्या होगा, जिन गांव में बैंकिंग सुविधा नहीं है वहां पे बैंकिंग सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। अगला प्रश्न क्या है, बताओ अभी सितंबर में भारत के किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश का निधन हो गया? वो 1991 में 18 दिनों की सबसे कम अवधि के लिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने थे। तो आंसर होगा कमल नारायण सिंह। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है। कुछ स्टैटिक यहां से क्या हम देख सकते हैं, देखो एक तो ये याद रखना, सबसे कम दिनों तक के अभी तक हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन रहे? तो कमल नारायण सिंह थे। अठारह दिनों के लिए रहे थे मात्र, और कौन से नंबर के थे? बाईसवें नंबर के थे। और अगर इसी का उल्टा पूछे कि सबसे लंबा कार्यकाल अभी तक किसका रहा है, तो हमारे जो सोलहवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे why we Chandrachud का, सात साल चार महीने बीस दिनों तक ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे थे। आप जानते हो अभी वर्तमान में हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं डी वाई चंद्रचूड़, वो उन्हीं के पिताजी थे why we Chandrachud. और डी वाई चंद्रचूड़ अभी वर्तमान में कौन से नंबर के हैं? तो पचासवें नंबर के हैं। ये आप ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताओ अभी किस राज्य की सरकार ने भूजल स्तर में सुधार के लिए वर्षा जल संचयन योजना शुरू की? तो आंसर होगा उड़ीसा ने। फिर बताइए अभी किस राज्य में मिलिट्री स्टेशन का नाम देश के पहले चीफ सीडीएस बिपिन रावत जी के नाम पर रखा गया? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में। और वैसे अभी हमारे दूसरे सीडीएस कौन बने थे? अनिल चौहान, उनका भी नाम ध्यान रखना। आगे देखते हैं, अभी किस देश ने भारत के पूर्व नौसेना प्रमुख सुनील लांबा को मेधावी सेवा पदक से सम्मानित किया? तो आंसर होगा सिंगापुर ने। अब देखो यहां से स्टैटिक बन जाएगा आपका कि सिंगापुर आ गया। सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी है, करेंसी है सिंगापुर डॉलर, प्रेसिडेंट है हलीमा याकूब। और सिंगापुर के एक व्यक्ति हैं टी राजा कुमार, ये भी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के नए प्रेसिडेंट बने थे। ये भी Current Affairs का ही क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं, इसमें आपको बताना है कहाँ पे राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर का निर्माण किया जा रहा है? तो आंसर होगा लोथल में। लोथल का है गुजरात में। फिर बताइए, क्या बताइए कि ब्रजबासी लाल का निधन हो गया, विख्यात है, वे पुरातात्विक थे, आर्कियोलॉजिस्ट। अच्छा एक प्रश्न यहां से बनता है, जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, उसके संस्थापक पूछे जाते हैं कौन थे? अलेक्जेंडर कनिंघम थे। और वर्तमान में इसके डायरेक्टर जनरल हैं वी विद्यावती। अगला प्रश्न देखते हैं, पूछ रहे हैं कि हिमालय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा नौ सितंबर को मनाते हैं। और अगला प्रश्न क्या है कि किस देश के कप्तान एरोन फिंच ने वनडे से संन्यास ले लिया? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। अगला देखते हैं, अब बताओ विश्व इलेक्ट्रिक व्हीकल दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 9 सितंबर को मनाते हैं इसे, वर्ल्ड इलेक्ट्रिक व्हीकल डे को। अगला प्रश्न क्या है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहां पर कलम नो कार्निवल पुस्तक मेले का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा अहमदाबाद में। अगला प्रश्न क्या है फिर बताइए, भारतीय सेना ने संयुक्त अभ्यास गगन स्ट्राइक का आयोजन कहां पे किया? तो आंसर होगा पंजाब में। फिर है कि यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की दैनिक प्रेस वार्ता आयोजित करने वाले पहले भारतीय अमेरिकी कौन बने? तो आंसर होगा वेदांत पटेल बने। बाकी आप जानते हो शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी बने थे बीके त्यागी, संसद टीवी के सीईओ उत्पल कुमार सिंह है और डीआरडीओ के चेयरमैन बने समीर वी कामत। अगला देखते हैं कि भारत की पहली इंट्रानेजल कोविड वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल को मंजूरी मिल गई है, इसका नाम बताओ। तो आंसर होगा इनकोवैक। बनाया किसने इसको? भारत बायोटेक ने बनाया है और ये भारत का कोविड नाइन्टीन वायरस के लिए पहला ना दिया जाने वाला टीका है। अगला देखते हैं, अगला प्रश्न है, बुक है ये कि forging metal Nripendra Rao and the Pennar story, इसको किसने लिखा है? तो आंसर होगा पवन सी लाल ने। जे जे सिंह ये लेखक हैं, द मैकमोहन लाइन नाम की बुक लिखी है इन्होंने। और राजेश तलवार ने the boy who wrote a constitution नाम की बुक लिखी, जबकि देविका रंगाचारी ने क्वीन ऑफ फायर नाम की बुक लिखी है। अगला प्रश्न क्या है कि अभी सितंबर 2022 में प्रिंस ऑफ वेल्स के रूप में किसे नामित किया गया? तो आंसर होगा प्रिंस विलियम को। प्रिंस विलियम ये महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के पोते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, तो बताओ कि अभी बीसीसीआई के अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू मैचों के लिए टाइटल स्पॉन्सर कौन बन गया? तो आंसर होगा मास्टर कार्ड। अगला प्रश्न है कि एमआरआई मशीनों में इस्तेमाल होने वाला भारत का पहला सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट सिस्टम सफलतापूर्वक किसने डेवलप किया? तो आंसर होगा इंटर यूनिवर्सिटी एक्सेलरेटर सेंटर ने। अगला प्रश्न देखते हैं, तो इसमें आपसे पूछ रहे हैं कि यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा कार्लोस अल्काराज ने। ये स्पेनिश टेनिस प्लेयर हैं, याद रखना। और इन्होंने इसमें सी रूड को हरा करके अपना पहला ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताओ इसमें वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता था। वैसे वो प्रश्न हम आगे देखेंगे अभी, जब तक अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न में पूछ रहे हैं कि एशिया कप 2022 का फाइनल किसने जीता? तो आंसर होगा श्रीलंका ने जीता है। छठी बार जीता इसने ये खिताब, पाकिस्तान को हराया। और ये हुआ कहाँ पे था? ये यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था। याद रखना ये पुरुषों का एशिया कप है। अगर आपसे पूछे ना महिलाओं का एशिया कप, वो बांग्लादेश में हुआ था, उसको भारत ने जीता था श्रीलंका को हरा करके, ऐसे याद रखो। अगला देखते हैं अगला है राष्ट्रीय वन शहीद दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 सितंबर को। वन मंत्री कौन है हमारे? भूपेंद्र यादव हैं। आपको याद होगा इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 आई थी। ये डेटा मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। तीन पॉइंट याद रख लो बस। उस रिपोर्ट में बताया था कि वन क्षेत्र में वृद्धि के मामले में कौन टॉप पर है, तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। क्षेत्रफल की दृष्टि से टॉप पर है मध्य प्रदेश और परसेंटेज वाइज सबसे ज्यादा वृद्धि देखी गई है मिजोरम में। ये मिजोरम वाला प्रश्न एग्जाम में आ चुका है, ध्यान रखना इसको। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला देखो वही है कि यूएस ओपन 2022 में वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? तो आंसर होगा ईगा स्वेटेक ने। ये पोलैंड की टेनिस प्लेयर हैं। इन्होंने ट्यूनिशिया की ओ जाबेउर को हरा करके ये खिताब जीता है। यूएस ओपन ये साल का आखिरी ग्रैंड स्लैम होता है। साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, उसमें से आखिरी वाला ये। अगला प्रश्न देखिए कि विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 सितंबर को मनाया गया। एक्चुअली में सितंबर के दूसरे शनिवार को यह मनाया जाता है। अगला क्या है प्रश्न कि अभी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए किसे नामित किया गया गया? तो आंसर होगा गुलाम अली को। ये जम्मू कश्मीर के गुर्जर मुस्लिम है गुलाम अली, जिनको अभी राज्यसभा के लिए मनोनीत किया द्रौपदी मुर्मू ने। और ये प्रश्न क्यों पढ़ रहे हैं हम? क्योंकि ये पहली बार है जब इस क्षेत्र के किसी गुर्जर मुसलमान को मनोनीत सदस्य के रूप में राज्यसभा भेजा गया हो। आप जानते हो राज्यसभा अध्यक्ष जगदीप धनखड़ हैं, उपाध्यक्ष हैं हरिवंश नारायण सिंह, महासचिव हैं प्रमोद चंद्र मोदी, सदन के नेता हैं पीयूष गोयल और विपक्ष नेता हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। अगला प्रश्न देखते हैं। आपसे पूछ रहे हैं इतालवी फार्मूला वन ग्रैंड प्री खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा मैक्स वर्स्टैपन ने। ये रेडबुल के ड्राइवर है मैक्स वर्स्टैपन। अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें आपसे पूछ रहे हैं कि भारतीय नौसेना ने प्रोजेक्ट 17 ए के पांचवें स्टील्थ फ्रिगेट को लॉन्च किया, उसका नाम बताओ। तो आंसर होगा तारागिरी। ये पांचों युद्धपोत के नाम मैं आपको बता देता हूं। पहला था नीलगिरी, दूसरा है हिमगिरी, तीसरा है उदयगिरी, चौथा है दूनागिरी और ये है तारागिरी। अगला देखते हैं। अगला बताओ, अंतर्राष्ट्रीय डेयरी संघ विश्व डेयरी सम्मेलन 2022 का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा ग्रेटर नोएडा में। मोदी जी ने किया था इसका उद्घाटन। आप जानते ही हो वर्ल्ड मिल्क डे 1 जून को होता है, तो नेशनल मिल्क डे 26 नवंबर को होता है, वर्गीस कुरियन के जन्मदिन को। अगला देखते हैं प्रश्न। चलो ये तो हमने Current Affairs का रिवीजन कर लिया, अब लास्ट के 10 डेज का क्विक रिवीजन कर लेते हैं, फिर इसको एंड करते हैं। तो बताओ अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 1 मई को मनाया। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस ये हमने 3 मई को मनाया। इसकी थीम क्या थी? डिजिटल घेराबंदी के तहत पत्रकारिता। फिर विश्व रेड क्रॉस दिवस हमने 8 मई को मनाया। इसकी थीम थी बी ह्यूमन काइंड।
विश्व थैलेसेमिया दिवस भी हमने 8 मई को मनाया, उसकी थीम थी बी अवेयर शेयर केयर। हमने राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 11 मई को मनाया, इसकी थीम थी सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 12 मई को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस 15 मई को होता है, थीम है परिवार और शहरीकरण। अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस ये 18 मई को होता है, इसकी क्या थीम थी? संग्रहालय की शक्ति। और विश्व मधुमक्खी दिवस ये 20 मई को होता है, इसकी थीम थी बी एंगेज्ड। और अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई को होता है, इसकी थीम थी building a shared future for for all life. तो गाइज ये लीजिए, आज की हमारी रिवीजन वाली क्लास यहीं पे एंड होती है। कमेंट करके बताइए कैसी लगी क्लास और वाकई हेल्पफुल लगी, आप चाहते हो ये कंटिन्यू रहे इसी तरह से, तो आपको पता है क्या करना है, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में अपने एक स्टडी ग्रुप में आपको शेयर जरूर करना है, क्योंकि अगर वीडियो को रेस्पॉन्स मिलता रहेगा तो ये कंटिन्यू रहेगा, अगर इसको रेस्पॉन्स मिलना बंद हो जाएगा तो फिर हमें इसे बंद करना पड़ेगा मजबूरन। तो अब ये आपके जिम्मे है, आप क्या चाहते हो, कंटिन्यू रहे या डिसकंटिन्यू हो जाए। अभी तक लाइक नहीं करा, लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thank you.